नमस्कार, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं डॉक्टर अंजू ओझा आज आपको राजस्थान की वन संपदा के बारे में बताने जा रही हूँ। तो वन संपदा या वन किसको कहते हैं ये पहले हम जान लें। ब्रिटिश कॉमनवेल्थ वन शब्दकोश के अनुसार पौधों की विशेष जाति को जिनमें वृक्षों का आधिक्य हो और अन्य पौधे छत्ते की भांति उगते हो उनको वन कहते हैं। तो ब्रिटिश वन शब्दकोश के अनुसार पौधों की एक जाति हो और वहाँ पर वृक्षों का भी आधिक्य हो और अन्य पौधे जो हैं छत्ते की भांति उगते हों तो उसी को कहते हैं वन। किसी भी भौगोलिक प्रदेश में या भूमि सतह पर वनस्पति का वह आवरण जिसके उगने, फलने फूलने तथा विकसित होने में मानव की कोई भूमिका नहीं होती है उसे प्राकृतिक वनस्पति कहते हैं। तो प्राकृतिक वनस्पति उसे कहेंगे जिसके उगने में और फलने फूलने में और बड़ी होने में मानव की कोई भूमिका नहीं होती, उसे कहते हैं प्राकृतिक वनस्पति। प्राकृतिक वनस्पति के अंतर्गत वृक्ष, कंटीली झाड़ियाँ तथा घास इत्यादि शामिल है। तथा राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार तैंतीस पॉइंट तीन तीन प्रतिशत भूमि में वन होने चाहिए, किंतु राजस्थान के भौगोलिक क्षेत्रफल का केवल नौ पॉइंट पाँच सात प्रतिशत वनों के अंतर्गत आता है। तो जो हमारी राष्ट्रीय वन नीति है उसके अनुसार तो तैंतीस पॉइंट तीन तीन प्रतिशत भूमि पर वन होने चाहिए, लेकिन वास्तव में जो राजस्थान में नौ पॉइंट पाँच प्रतिशत भूमि पर ही वन पाए जाते हैं। जोधपुर नरेश ने सबसे पहले वनों को सुरक्षित रखने की योजना लगभग उन्नीस सौ दस में बनाई। उसी प्रकार टोंक राज्य में उन्नीस सौ एक में एक शिकार एक्ट बनाया गया जिसमें वन्य जीवों और वनों के संरक्षण पर ध्यान रखा गया। तो हम ये देख रहे हैं कि वनों के संरक्षण को या वनों को सुरक्षित रखने की जो योजनाएं हैं बहुत पहले से चल रही है, यानी कि जोधपुर नरेश ने उन्नीस सौ दस में योजना बनाई और इसी तरह से टोंक में उन्नीस सौ एक में एक शिकार एक्ट बनाया गया था। उदयपुर राज्य में भी वर्ष उन्नीस सौ छत्तीस में वन क्रियाशील योजनाएं बनाई गई। राजपूताना में वनों के संरक्षण तथा उनको विकसित करने की दिशा में उठाए गए अन्य कदमों में मारवाड़ शिकार नियम उन्नीस सौ इक्कीस, कोटा जंगलजात कानून उन्नीस सौ चौबीस तथा जयपुर शिकार कानून उन्नीस सौ इकतीस आदि थे। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि वनों को सुरक्षित रखने की योजनाएं या उससे संदर्भ में कार्य जो है बहुत पहले से स्टार्ट हो चुका है।
अब यहाँ हम बात कर रहे हैं वनस्पति को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं। तो किसी स्थान की वनस्पति को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं वो तीन प्रकार से हैं, प्राकृतिक कारक, जलवायु कारक और जैविक कारक। अब यहाँ हम बात कर रहे हैं कि राजस्थान में जो वन पाए जाते हैं उनके प्रकार कितने हैं। तो राजस्थान में निम्न प्रकार के वन पाए जाते हैं। नंबर वन है शुष्क सागवान वन प्रदेश, नंबर टू उत्तरी उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन, नंबर थ्री मिश्रित पतझड़ वन, नंबर फोर सालार वन, नंबर फाइव ढाक या पलास वन, नंबर सिक्स उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन और नंबर सेवन उपोष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। तो इस प्रकार से राजस्थान में ये मुख्य रूप से सात प्रकार के वन पाए जाते हैं। अब हम यहाँ बात कर रहे हैं शुष्क सागवान वन प्रदेश के बारे में। इस वन प्रदेश में साधारणतया सागवान के जंगल पाए जाते हैं, लेकिन चित्तौड़गढ़, उदयपुर और बारां के वनों में सागवान के वृक्ष अन्य वृक्षों के साथ मिश्रित रूप में भी पाए जाते हैं। जहाँ सागवान के वृक्ष पाए जाते हैं उन क्षेत्रों की ऊंचाई 245 मीटर से लेकर 490 मीटर के बीच में है तथा वृक्षों की जो ऊंचाई है वो 9 मीटर से 13 मीटर के बीच पाई जाती है। यह वन फर्नीचर व मकान निर्माण के लिए इमारती लकड़ी तथा छतों व घेराबंदी के लिए लट्ठे प्रदान करते हैं। बड़े वृक्षों के अतिरिक्त विभिन्न प्रकार की झाड़ियाँ और घासें भी इस प्रदेश में मिलती है, यानी बड़े वृक्ष मिलेंगे और साथ में झाड़ियाँ और घासें भी कुछ मात्रा में इस प्रदेश में मिलती है। वनों के भीतरी भागों में कुछ भूमिखंडों पर जहां अधिक नमी होती है बांस पाए जाते हैं। इन क्षेत्रों में अविवेकतापूर्ण कटाई के कारण केवल लट्ठे व झाड़ियों का अस्तित्व ही मिलता है। यहाँ आप देखिए शुष्क सागवान वृक्ष को या शुष्क सागवान वन प्रदेश को दिखाया गया है स्लाइड पर। अब हम बात कर रहे हैं उत्तरी उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन। तो अरावली श्रेणी के जिन क्षेत्रों की ऊंचाई 270 मीटर से 770 मीटर है उनके दक्षिणी पूर्वी भागों पर मुख्य रूप से उदयपुर एवं बांसवाड़ा में ये वन पाए जाते हैं। धोकड़ा वृक्ष शुष्क गर्म प्रदेश का वृक्ष है। इस क्षेत्र की औसत वर्षा 50 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर होती है।
सामान्य रूप से पाई जाने वाली किस्मों में आम, तेंदू, बबूल, बरगद, गूलर, खैर, नीम तथा अन्य वृक्षों में बहेड़ा, धमन, खिरनी, सेमल व टिमरू मुख्य रूप में पाए जाते हैं। ऊंची पहाड़ियों पर बांस, आंवला, ओक, थोर व करौंदा मुख्य रूप से पाए जाते हैं। यहाँ इस स्लाइड पे आप देख रहे हैं उत्तरी उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन को स्लाइड पर दिखाया गया है। अब हम बात कर रहे हैं मिश्रित पतझड़ वन की। यह वन उदयपुर में आमतौर से तथा कोटा, राजसमंद, बूंदी, चित्तौड़गढ़ और सिरोही के कुछ भागों में मिलते हैं। ये वन 700 मीटर से 1200 मीटर की ऊंचाई वाले क्षेत्रों में मिलते हैं तथा सामान्य रूप से मिलने वाले वृक्ष धोकड़ा, बरगद, गूलर, आम, जामुन, बबूल व खैर आदि है तथा इन वनों से प्राप्त लकड़ी का उपयोग इमारती लकड़ी के रूप में थोड़ा तथा ईंधन व काठ कोयला के लिए अधिक किया जाता है। यहाँ आप इस स्लाइड पे देख रहे हैं मिश्रित पतझड़ वन को दर्शाया गया है फोटो के माध्यम से। अब हम बात कर रहे हैं सालार वन की। यह वन अलवर, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, सिरोही, अजमेर, जोधपुर और जयपुर आदि जिलों में मिलते हैं। वृक्ष अधिकांशतः अरावली कटकों के ऊपरी ढालों पर पाए जाते हैं। इनकी ऊंचाई लगभग 12 मीटर से 15 मीटर तक होती है। वृक्ष सामान की पैकिंग के लिए उपयुक्त लकड़ी प्रदान करते हैं। ये जो सालार वन होते हैं उनके वृक्षों की लकड़ी जो है पैकिंग के लिए काम में ली जाती है। गहरी मिट्टी वाले क्षेत्रों में घासें काफ़ी घनी होती है। अब हम बात कर रहे हैं ढाक या प्लास वन के बारे में। सभी नदी घाटियों में जहां सागवान के वृक्ष पाए जाते हैं ये मुख्य रूप से मिलते हैं। सामान्यतः बहेड़ा, महुआ, सफ़ेद सिरिस, करंज, गुलर व पारस पीपल आदि के वृक्ष पाए जाते हैं। इन वनों के अंतर्गत राज्य के कुल वन क्षेत्र की तुलना में नगण्य क्षेत्र पाया जाता है, यानी दूसरे वनों के कंपैरिजन में ये जो वन क्षेत्र हैं वो नगण्य भाग पर पाए जाते हैं। यहाँ आप इस स्लाइड पे देख रहे हैं ढाक के फूलों को दर्शाया गया है कि ढाक के जो फूल होते हैं या पलास के जो फूल होते हैं वो किस तरह के होते हैं।
अब हम बात कर रहे हैं उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन के बारे में। ये कांटेदार वन मुख्य रूप से जोधपुर, बीकानेर, बाड़मेर, पाली, सीकर, अजमेर, जयपुर, दौसा, झुंझुनू, नागौर आदि जिलों के मैदानों में निम्न पहाड़ी ढालों एवं उबड़ खाबड़ भूमियों पर पाए जाते हैं। रेतीली भूमि व शुष्क जलवायु के कारण इस क्षेत्र के पौधे सूखे और झाड़ी युक्त होते हैं। खेजड़ा, रोहिड़ा, बेर, जाल, कंटीले बबूर, कैर आदि यहाँ के मुख्य वृक्ष हैं। इन वनों से ढके क्षेत्रों में घास की विभिन्न जातियाँ पाई जाती है, जिनकी वृद्धि बड़ी अच्छी होती है। इस भूभाग का मुख्य वृक्ष खेजड़ा बड़ा ही उपयोगी होता है तथा इसकी लकड़ी ईंधन के लिए और काठ कोयला बनाने के काम में आती है। इन वृक्षों से गोंद, चमड़ा रंगने वाले पदार्थ, चौपायों के चारों के लिए पेड़ों की पत्तियों तथा रीठा इत्यादि प्राप्त किए जाते हैं। यहाँ आप इस स्लाइड पे देख रहे हैं उष्णकटिबंधीय कांटेदार वनों को दर्शाया गया है फोटो के माध्यम से। अब हम बात कर रहे हैं उपोष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। सदाबहार वन का मतलब होता है ऐसे वन जिनकी पत्तियां एक साथ में नहीं गिरती हैं या वो सदा हरे भरे रहते हैं। तो आबू पर्वत के चारों तरफ का लगभग 32 वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र जो 1070 मीटर से 1375 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, इन वनों के अंतर्गत आता है। आबू पर्वत के ढलानों तथा तल के आसपास पाए जाने वाले वृक्षों तथा झाड़ियों में बांस, आम, धाऊ की कुछ प्रजातियों, सिरिस, बेल, जामुन तथा रोहिड़ा प्रमुख है। आबू के उच्च पर्वतीय क्षेत्रों में अंबरतरी पाई जाती है तथा राजस्थान में आबू वनस्पति की दृष्टि से सर्वाधिक संपन्न है, क्योंकि यहाँ पर सदाबहार वन पाए जाते हैं। यहाँ आप देख लीजिए उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों को दर्शाया गया है फोटो के माध्यम से। अब हम बात कर रहे हैं राजस्थान में प्रशासनिक दृष्टि से वनों के प्रकार के बारे में कि राजस्थान में प्रशासनिक दृष्टि से कितने प्रकार के वन पाए जाते हैं। तो यहाँ हम देख रहे हैं प्रशासनिक दृष्टि से तीन प्रकार के वन पाए जाते हैं, सुरक्षित वन, रक्षित वन और अवर्गीकृत वन। अब हम बात कर रहे हैं सुरक्षित वन या रिजर्व फॉरेस्ट किसे कहते हैं।
जो वन जलवायु की दृष्टि से महत्वपूर्ण होते हैं उन्हें सुरक्षित वन कहते हैं। ये वन सरकारी संपत्ति माने जाते हैं और इसमें लकड़ी काटना तथा पशु चराना मना होता है। तो इन वनों में जो सुरक्षित वन होते हैं उसमें ना लकड़ी काटी जा सकती है ना पशुओं को चराया जा सकता है। दूसरे प्रकार के रन वन हैं रक्षित वन या प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट। दूसरे प्रकार के वनों को रक्षित वन कहते हैं। इनमें नियमों के अंतर्गत पशुओं को चराने व लकड़ी काटने की सुविधा दी जाती है, यानी कुछ नियमों के तहत इन वनों में लकड़ी भी काटी जा सकती है और पशुओं को चराया भी जा सकता है। इस प्रकार के वनों का क्षेत्रफल पचपन पॉइंट सात सात प्रतिशत है। अब हम बात कर रहे हैं अवर्गीकृत वनों को। तो जो शेष बाकी बच गए हैं रक्षित और सुरक्षित वनों के अलावा वो कहलाते हैं अवर्गीकृत वन। इनमें लकड़ी काटने और पशुओं को चराने पर सरकार की तरफ से कोई प्रतिबंध नहीं होता है। सरकार इसके लिए कुछ शुल्क लेती है तथा इन वनों का क्षेत्रफल छः पॉइंट दो चार प्रतिशत है। अब हम बात कर रहे हैं वनस्पति के आर्थिक महत्व के बारे में। तो वनों से प्राप्त उपजों को दो वर्गों में विभक्त कर सकते हैं। नंबर वन है वनों की मुख्य उपजें और जिसमें आती है इमारती लकड़ी, जलाने की लकड़ी व कोयला, और दूसरा है गौण उपजें जिसके अंतर्गत है बांस, घास, कत्था, गोंद, आंवला व झाबुई, तेंदू की पत्तियां, खस, शहद व मोम तथा महुआ, ये वनों से प्राप्त होने वाली गौण उपजों के अंतर्गत शामिल है। अब हम यहाँ देख रहे हैं उपयोगिता के आधार पर जो वृक्ष हैं वो किस किस तरह के पाए जाते हैं। तो नंबर वन है ईंधन प्राप्ति हेतु खेजड़ी, सू बबूल, देसी बबूल, इजरायली इजरायली बबूल, सफ़ेदा, खैर, कुमठा, धोक, बेर, सिरस, फोग, अकेसिया, कदम, चुरेल तथा फरास, ये इनसे जो प्राप्त की जाती है लकड़ी वो ईंधन प्राप्त हेतु की जाती है। दूसरी प्रकार की लकड़ी है इमार इमारती लकड़ी प्राप्ति हेतु जो वृक्ष उगाए जाते हैं वो है खेजड़ी, शीशम, रोहिड़ा, सांगवान, सफ़ेदा, आम, सूलिया, बबूल, बेर, पोपलार, सिरस, सेमन, महुआ, नीम, उम्बिया, कदम, हल्दू, चुरेल आदि। इनसे जो लकड़ी प्राप्त होती है वो इमारती लकड़ी होती है। नेक्स्ट है फूलदार तथा शोभाकारी वृक्ष। ऐसे वृक्ष जो जिनमें फूल आते हैं या जो सुंदरता बढ़ाने के लिए लगाए जाते हैं। बोगनवेलिया, गुलमोहर, चांदनी, कनेर, ओक, गुड़हल, हार सिंगार, टेकोमा, अमलतास, सिल्वर ओक, बोतल बुरुस, जकरेंडा, अशोक, कचनार, गूलर, बड़, पीपल, नीम, पार्किंगसोनिया, मेहंदी, सहजना, मोलसरी, अलस्टोनिया, इन पौधों के द्वारा जो है या इन वृक्षों के द्वारा फूल प्राप्त होते हैं। इसलिए ये घरों की शोभा या किस जिस स्थान पे भी लगे होते हैं वहाँ की सुंदरता को ये बढ़ा देते हैं। नेक्स्ट है चारा उत्पादन हेतु वृक्ष एवं घास। उसमें है खेजड़ी, सू बबूल, देसी बबूल, बेर, नीम, ढांडोन, सिरस, सहतूत, धोक, अरडू, चुरेल, बकायन, बड़, पीलकन, पीपल, गूलर, सहजना, काला धामन, सेवण, सफ़ेद धामन इत्यादि। और उसके बाद में है ऐसे वृक्ष जो फल उत्पादन हेतु काम में आते हैं। आम, अनार, आंवला, अमरूद, अंजीर, इमली, चीकू, केला, सीताफल, माल्टा, किन्नू, ग्राफ्टेड बेर, जंगल जलेबी, जाल, कैर, पिंड खजूर, जामुन, महुआ, बीलपत्र, पपीता, नींबू इत्यादि। नेक्स्ट है कुटीर उद्योग हेतु कच्चा माल एवं अखाद्य तेल बीज उत्पादन हेतु जो पौधे हैं वो है खिरनी, नीम, अर्जुन, देसी बबूल, ढाक, चुरेल, शहतूत, शीशम, रोहिड़ा, आम, सफ़ेदा, बांस, मुंजा, रतनजोत, महुआ जाल, तेंदू, अमलतास, सहजना, करंज, करौंदा और होहोबा इत्यादि। उसके बाद में है औषधि उपयोग वाले पेड़ पौधे या जड़ी बूटियाँ, उसमें है हरड़, बहेड़ा, आंवला, नीम, कड़ाया, सालर, गूलर, गोदल, चंदन, बीलपत्र, अरंड, बीजासाल, रतनजोत, सफ़ेद मूसली, खजूर, सर्पगंधा, अश्वगंधा, शतावरी, अड़ूसा, सहजना, अमलताश, कोली कांदा, तुलसी और वज्रदंती। इस प्रकार से ये विभिन्न महत्व के हिसाब से पौधों को या वृक्षों को बताया गया है। यहाँ आप इस स्लाइड पे देख रहे हैं कि राजस्थान का भूगोल से संबंधित बुक रेफरेंस के बारे में बताया गया है। यदि आप इस विषय से संबंधित किसी अन्य बुक का अध्ययन करना चाहें तो यहाँ इस स्लाइड पर रेफरेंस दिया गया है। इसी के साथ यह विषय यहीं पर समाप्त होता है। अंत में आप सभी का धन्यवाद। मेरे वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पुनः आप सभी का एक बार धन्यवाद।